Hello friends, Indian recipes with Seema में आपका स्वागत है। आज मैं आपको स्पेशली मकर संक्रांति के लिए तिल और गुड़ के लड्डू बनाना बता रही हूँ। तिल और गुड़ तो गर्म होता है और ठंड में ये लड्डू खाना अच्छा होता है स्वास्थ्य के लिए। यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। तो चलिए ये लड्डू बनाना स्टार्ट करते हैं। तिल गुड़ के लड्डू बनाने के लिए ढाई सौ ग्राम तिली लिया है। इस तिली को अच्छे से साफ कर लें और इसे रोस्ट करना है। करीब पाँच से छः मिनट रोस्ट करें। गैस का फ्लेम मीडियम या मीडियम स्लो फ्लेम पे रखें और इसे कंटिन्यू चलाते रहें। गैस का फ्लेम तेज पे ना करें, क्योंकि तेज में करने से तिली जल जाएगी और अच्छे से रोस्ट नहीं हो पाएगी। और इसे कंटिन्यू इस तरीके से चलाएं। ये तिली अच्छे से रोस्ट हो गई है। जब ये अच्छे से रोस्ट हो जाती है तो ऊपर से फूली फूली दिखने लगती है और हल्का कलर भी चेंज हो जाता है। इसे ज़्यादा रोस्ट ना करें, नहीं तो ये कड़वी हो जाएगी तिली। ये तिली अच्छे से रोस्ट हो चुकी है। अब इसे किसी भी बर्तन में निकाल लें। ध्यान रखें कढ़ाई में ना रखे रहने दें तिली को, क्योंकि कढ़ाई इतनी मोटी होती है कि वो तिली उसमें रखे रखे जल सकती है। उसी कढ़ाई में वन टेबल स्पून घी लें। घी अच्छे से मेल्ट हो गया है। यहाँ पर ढाई सौ ग्राम गुड़ का यूज़ किया है। गुड़ को अच्छे से बारीक काट कर यूज़ करें, क्योंकि बड़ा बड़ा गुड़ जल्दी से मेल्ट नहीं हो पाता है, दिक्कत होती है। जितना यहाँ पर तिल लिए हैं उतना ही गुड़ का यूज़ किए हैं। ढाई सौ ग्राम तिल तो ढाई सौ ग्राम गुड़। इसमें वन टेबल स्पून पानी डाल दें। पानी डालने से गुड़ जल्दी से मेल्ट हो जाता है और घी डालने से लड्डू तो बहुत स्वादिष्ट बनते हैं, साथ ही ये बहुत ही अच्छे चमकदार भी दिखते हैं ऊपर से देखने में। ये गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। इसे मीडियम या मीडियम स्लो फ्लेम पे पकाएं, तेज में ना पकाएं। तेज में करने पर ये गुड़ जल सकता है। दो से तीन मिनट बाद ये जब अच्छे से पक जाता है तो इस तरीके से देखने में लगता है। ये देखिए, यानी कि ये परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है। ये चाशनी को ना तो ज़्यादा पकाना है और ना ही इसे कम पकाना है। इसे चेक करने के लिए किसी भी बर्तन में पानी लें, इसकी ड्रॉप डालकर देखें। ये ड्रॉप यदि फैल नहीं रही है तो ये परफेक्ट बनकर तैयार है। यदि पानी में इसकी ड्रॉप फैलती है तब ये यानी कि पका नहीं है। अब ये बनकर तैयार है। इसमें ये भुनी हुई तिल डाल दें। गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है, ध्यान रखें, और इसे मिक्स करें अच्छे से। ये बादाम लिया था, छः से सात बादाम, इसे अच्छे से कद्दूकस कर लिया है, इसे भी इसमें ऐड कर दें। ये नारियल का बूरा है, दो टेबल स्पून, इसे डालें और स्पीड से मिक्स करें, रुकना नहीं है, नहीं तो गुड़ जम जाएगा। इस प्रोसेस को आप जल्दी जल्दी करें। इसे अच्छे से मिक्स कर लें।
अब इसके लड्डू बनाना है। इसे गरम गरम में ही बनाना होता है। इस तरीके से थोड़ा थोड़ा सा पार्टीशन करके रख लिया है क्योंकि ये बहुत गर्म है। और किसी भी बर्तन में पानी लें, उससे आप अपने हाथ गीले कर लें। हाथ गीले करने पर ये लड्डू चिपकते नहीं हैं और आसानी से बन जाते हैं। आप इसे जिस भी साइज़ के बनाना चाहते हैं, छोटे बड़े, उस तरीके से बनाएं। ये लड्डू खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। इसमें नारियल बूरा और बादाम को कद्दूकस करके डालते हैं तो इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। यदि आप इसमें मूंगफली के दाने डालना चाहते हैं तो मूंगफली को भूनकर उसको दरदरा कूटकर इसमें डालें तो भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। इस तरीके से आप बनाकर रख लें इकट्ठे। इसे स्पीड से करना होता है।
बाद में यदि ये ठंडा हो जाता है और बनाने में दिक्कत हो रही है, गोल गोल नहीं बन पा रहे हैं लड्डू, तो आप इसको हल्का सा गर्म करें, ज़्यादा गर्म ना करें, नहीं तो दिक्कत होगी। इस तरीके से बनाकर रख लें। ये देखिए कितने अच्छे लड्डू बनकर तैयार हुए हैं। फ्रेंड्स, यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे channel Indian recipes with Seema को प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करिए। Okay friends, bye bye, next video में मिलते हैं।